भैया आज आप हम लोग को क्या बताने जा रहे हैं?
बच्चों, आज हम तुम लोगों को पदार्थ की अवस्थाओं के बारे में बताने जा रहे हैं।
padarth ki avasthayen?
हाँ, पदार्थ की अवस्थाएँ जानते हो? पदार्थ की कितनी अवस्थाएँ होती हैं?
नहीं भैया हम नहीं जानते।
नहीं भैया।
हाँ, तो हम अब बताने जा रहे हैं, पदार्थ की तीन अवस्थाएँ होती हैं। ये पहले को हम कहते हैं thos avastha. क्या कहते हैं?
thos avastha.
और दूसरी को हम कहते हैं द्रव अवस्था। क्या कहते हैं?
द्रव अवस्था।
और तीसरी अवस्था जो होती है उसको हम कहते हैं गैसीय अवस्था। क्या कहते हैं?
गैसीय अवस्था।
हाँ, तो पदार्थ की तीन अवस्थाएँ हो गई। एक को हम कहते हैं ठोस, दूसरे को हम कहते हैं द्रव और तीसरे को हम कहते हैं गैस। तो पहले हम देखो शुरू करते हैं इसकी पहली अवस्था जिसे हम कहते हैं thos avastha. ये बच्चों हमारे हाथ में क्या है?
लकड़ी का गुटका।
लकड़ी का गुटका दिखाई दे रहा है ना सबको? ये हमारे हाथ में लकड़ी का गुटका है।
जी भैया।
इसे तुम पदार्थ की कौन सी अवस्था कहोगे?
thos अवस्था।
thos avastha.
thos avastha. ठीक है। ये जो लकड़ी का गुटका है इसको हम कौन सी अवस्था कहेंगे पदार्थ की?
thos avastha.
thos avastha, क्योंकि ये ठोस है। अब हम देखो, हम दूसरी कोई चीज लेते हैं हाथ पर। ये बताओ क्या है?
ये कोयले का टुकड़ा है।
कोयले का टुकड़ा है। ये पदार्थ की कौन सी अवस्था है?
thos avastha.
thos avastha. अरे वाह, आज तो तुम लोग जो है फटाफट बता रहे हो। ये कोयला जो है पदार्थ की thos avastha है। अब हम देखो ये लोहे का एक टुकड़ा ले रहे हैं, ये है हमारे हाथ में। ये बताओ पदार्थ की कौन सी अवस्था है?
thos avastha.
thos avastha है। ये पदार्थ की thos avastha है। अब देखो पदार्थ की दूसरी अवस्था। ये देखो बीकर में हमने ये थोड़ा सा पानी भर के रखा है। ये बताओ पदार्थ की कौन सी अवस्था है?
द्रव अवस्था।
द्रव अवस्था है। ये पदार्थ की पानी कौन सी पदार्थ की अवस्था है?
द्रव अवस्था।
हाँ, द्रव अवस्था है। दूसरी अवस्था जिसे हम कहते हैं द्रव, ये द्रव है। ये देखो शीशी में हमारे पास स्पिरिट है, दिखाई दे रही नीले रंग की?
जी भैया।
ये स्पिरिट है। ये पदार्थ की कौन सी अवस्था है?
द्रव अवस्था।
द्रव अवस्था है। और एक शीशी में हमारे पास थोड़ा सा तेल है। ये पदार्थ की कौन सी अवस्था है?
द्रव अवस्था।
द्रव अवस्था है। अब तीसरी अवस्था को बताने के लिए हम तुम्हें देखो एक उदाहरण देते हैं। अगर पानी को हम गर्म कर दें, देखा पानी को गर्म करते हैं तो क्या होता है?
जी भैया।
क्या बन जाता है?
गैस।
भाप बन जाता है पानी गर्म करने। तो भाप पदार्थ की कौन सी अवस्था हो गई?
गैसीय अवस्था।
गैसीय अवस्था हो गई। वायुमंडल में जो चीजें हैं वो किस अवस्था में है? गैस अवस्था में है। वायुमंडल में जो जिसमें हम सांस लेते हैं वो ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, ये सब किस अवस्था में, और अन्य गैसें हैं, ये किस अवस्था में होती है? गैस अवस्था में। अब देखो इसी ठोस, द्रव और गैस जो हमने तीन अवस्थाएं बताया है, इसी को कणों के आधार पर समझते हैं कि अणुओं के आधार पर ये तीन भागों में पदार्थ क्यों बांटे गए हैं।
अब देखो, ये जो बर्फ़ ऊपर बनी हुई है, ये ठोस अवस्था में है। और ठोस अवस्था के ये जो कण दिखाए गए हैं, ये देखो काफ़ी नज़दीक नज़दीक दिखाई दे रहे हैं, तो बहुत पास पास हैं।
जी भैया।
तो thos avastha की पहचान यही है कि उसमें कण बहुत नज़दीक होते हैं, बहुत निकट होते हैं। जब पास पास होंगे कण तो उनमें आकर्षण होगा।
जी भैया।
जो आकर्षण होगा तो वो एक दूसरे से बंधे रहेंगे। इस कारण ठोस में <clears throat> ये कण कैसे होते हैं? बहुत पास पास होते हैं। अब देखो हम दूसरी अवस्था पर पहुँचते हैं। इसी बर्फ़ को पिघलने दिया तो क्या बन जाएगा?
द्रव।
बर्फ़ अगर पिघल, पिघलेगी तो क्या बनेगा?
पानी।
पानी बन जाएगा। तो बर्फ़ गर्म होकर जब पिघल गई तो ये पानी बन गई। अब इस पानी के अणु, पानी में देखते हैं कि इसके अणु कैसे हैं, इसके कण पास पास हैं। अब हमें ये बताओ कि इस पानी में जो ये कण दिखाई दे रहे हैं, ये ठोस की तुलना में दूर दूर हैं कि पास पास हैं?
दूर दूर
दूर दूर हैं, यानी ठोस की तुलना में पानी में जो कण दिखाई दे रहे हैं, यानी द्रव अवस्था के जो कण दिखाई दे रहे हैं, ये ठोस की तुलना में दूर दूर हैं। यानी ठोस के सापेक्ष इनके आपस में इनके कणों में आकर्षण कम हो जा रहा है, ठीक है? तो जब ये कण थोड़ा दूर दूर हो जाते हैं तो हम उसको पदार्थ की दूसरी अवस्था कहते हैं, जिसे हम द्रव अवस्था कहते हैं। अब तीसरे में क्या करा हमने, इसी पानी को गर्म कर दिया। तो पानी को गर्म कर दिया तो क्या बन गया देखो?
भाप।
भाप बनी है, दिखाई दे रही है ऊपर, ये भाप उड़ते हुए, ये भाप है। अब ये भाप पदार्थ की कैसी अवस्था है?
गैसीय
गैसीय अवस्था है। अब इस गैसीय अवस्था में कणों को देखें अगर, तो देखो ठोस और द्रव दोनों की तुलना में इसके कण देखो कैसे हैं, बहुत दूर दूर हैं, दिखाई दे रहा है ना?
बहुत दूर।
इस, इसके कण ठोस और द्रव दोनों की तुलना में बहुत दूर दूर हैं, और जब बहुत दूर दूर हैं तो इनमें आकर्षण ना के बराबर होता है, और इसी कारण ये चारों तरफ फैल जाते हैं। तो ये पदार्थ की कणों के आधार पर पदार्थ की तीन अवस्थाएँ हैं। अब देखो ठोस के बारे में, इन अवस्थाओं के बारे में एक बात तुम्हें और बता दें। अब जैसे ये लकड़ी का टुकड़ा है, इसका कोई आकार है? देख रहे हो, लगभग आयताकार है ये।
जी भैया। जी भैया।
तो इसका आकार निश्चित है, हम इसको कहीं भी रखेंगे इस लकड़ी के टुकड़े को, इसका आकार नहीं बदलेगा। बदल सकता है?
जी भैया।
जब तक कोई इसे काटे पीटे ना या जबरदस्ती इसका आकार ना बदले, ये स्वतः अपना आकार नहीं बदल बदल सकता है?
नहीं
नहीं बदल। तो इसका आकार ठोस का कैसा होता है? निश्चित होता है। और ये जितनी जगह घेरेगा, कहीं भी हम रखेंगे ये इतनी जगह घेरेगा, तो इसका मतलब इसका आयतन भी निश्चित होता है। जो जितनी जगह घेरता वही तो आयतन है उसका। तो इसका मतलब इसका ठोस का, जो ठोस होते हैं उनका आकार भी निश्चित है और उनका आयतन भी निश्चित है। अब हम ले, लेते हैं द्रव को। ये पानी हमने ले लिया। अब देखो ये पानी बीकर में भरा है तो बीकर जैसा आकार है, हैं?
जी भैया।
जिस बर्तन में भरा जाता है द्रव उसी का आकार ले लेता है। इसी पानी को अगर हम किसी दूसरे बर्तन में भर दें, जैसे मान लो हम इसमें से ये पानी इसमें भर दिया। आप देखो इस पानी का आकार बदल गया।
जी भैया।
अब ये टेस्ट ट्यूब के आकार में आ गया पानी। और बीकर में कैसा था? बीकर के आकार का था। तो पानी अपना आकार कैसा ले लेता है? जिस बर्तन में रखा जाता है द्रव उसी बर्तन का आकार ले लेता है। इसका आकार निश्चित नहीं होता। क्या होता है द्रव में आकार?
निश्चित नहीं होता।
नहीं होता है। ये जिस बर्तन में रखा जाता है उसी का आकार ले लेता है। लेकिन ये जितना पानी है, ये आयतन अगर हम दूसरे बर्तन में सारा पानी कर दें तो क्या इस पानी का आयतन बदल जाएगा? आयतन नहीं बदलेगा। जितना पानी उतना ही रहेगा, केवल बर्तन जिस बर्तन में हम करेंगे उसका आकार ले लेगा। ठीक है? तो द्रव वो है, द्रव अवस्था में <clears throat> जो द्रव होते हैं वो क्या होते हैं? उनका आकार निश्चित नहीं होता, लेकिन उनका आयतन निश्चित होता है। अब हम बात करते हैं भाप की, जो गैसीय अवस्था है। भाप का कोई आकार होता है?
नहीं भैया।
नहीं। और अगर भाप छोटी जगह में ब, ब, बनाई जाए तो वो उस बर्तन का आकार ले लेगी, और उसी भाप को हम बड़े बर्तन में रख दें तो क्या होगा? उस बड़े बर्तन का आकार ले लेगी, ले लेगी। यानी उसमें ना आकार निश्चित है, और जब बड़े बर्तन में रखने रखेंगे तो वो सारे बर्तन में फैल जाएगी। ये तो बड़े बर्तन में भी रखेंगे तो पानी आयतन में उतना ही रहेगा, ये बड़े फैलेगा नहीं। लेकिन अगर भाप को हम बड़े बर्तन में रख देंगे तो भाप उस पूरे बर्तन में फैल जाएगी, यानी आयतन भी उसी बर्तन का ले लेगी। तो इसका मतलब गैसीय अवस्था में ना तो आकार निश्चित है और ना ही आयतन निश्चित है।
आयतन
अब देखो हम करके दिखाते हैं तुम्हें। हम जरा सा पानी इसमें एक परख नली में लेते हैं और इसको गर्म करते हैं। तो पानी गर्म हो रहा दिखाई दे रहे हैं उसमें बुलबुले बुलबुले।
जी भैया।
अभी क्या हुआ, क्या हो रहा है ये? देखो इसके परख नली के मुख पे देखो क्या निकल रही है।
पानी। भाप।
तो यानी द्रव को गर्म किया जाए तो वो किस अवस्था में आ जाता है?
भाप।
गैसीय अवस्था में। भाप कैसी अवस्था है पदार्थ की?
गैसीय अवस्था।
हाँ देख, दिखाई दे रही है, देखो परख नली को देखो ध्यान से।
जी भैया दिखाई दे रही।
दिखाई दे रही है ना?
जी भैया।
तो जो द्रव हैं उनको गर्म किए जाने पर वो किस अवस्था में आ जाते हैं?
गैसीय
गैसीय अवस्था में। इसी प्रकार जब हम ठोस को गर्म करेंगे, अगर लोहे को हम गर्म कर दें, बहुत गर्म ही करते चले जाएं तो क्या होगा? गल जाएगा वो।
जी भैया।
तो जब गल जाएगा तो किस अवस्था में आ जाएगा?
द्रव अवस्था।
द्रव अवस्था में आ जाएगा। इसी चीज को हम एक चित्र के माध्यम से तुम्हें समझा रहे हैं। देखो पहले चित्र में देखो ठोस है, एक बीकर में हमने बर्फ रखी हुई है। किस रूप में है ये? ठोस के रूप में है। हमने इसको गर्म कर दिया।
दिखाई दे रहा है पहला चित्र? ये बर्फ़ है और ये हमारा बर्नर है, ये ठोस के रूप में है।
जी भैया।
जब हम इसको गर्म कर देंगे तो ये किस रूप में देखो आ जाएगी, दूसरा रूप कैसा है इसका?
द्रव।
द्रव, पानी बदल बन जाएगा। तो ये गर्म करने पर किसमें आ जाएगी? अगर बर्फ़ को गर्म ना भी करें, बाहर निकाल के रख देंगे तो भी वो गर्म हो जाती। क्यों गर्म हो जाती जानते हो तुम लोग? क्योंकि बर्फ़ का तापक्रम, बर्फ़ जब जमती है तो बहुत कम तापक्रम होता है। जब बर्फ़ को बाहर निकाल के रखते हैं तो वातावरण में तापमान ज़्यादा होता है तो वातावरण की गर्मी लेता है तो वो गर्म हो जाता है। तो जब हम इसको बर्फ़ पिघलेगी यानी गर्म होगी तो किस रूप में आ जाएगी?
द्रव अवस्था में।
द्रव
द्रव अवस्था में आ जाएगी। और इसको हम फिर और गर्म करते रहे
ते वाष्पित हो जाए।
तो ये वाष्पित हो जाएगी, यानी ठोस को गर्म करने से पहले में ये ठोस है, ये गर्म होने पर द्रव अवस्था में आ जाता है।
गैसीय अवस्था।
और अगर हम लगातार गर्म करते जाएँ तो ये किस अवस्था में आ जाता है?
गैस
गैसीय अवस्था।
गैसीय अवस्था, यानी अवस्थाएँ एक दूसरे में उष्मा देकर बदली जा सकती हैं, यानी ठोस गर्म करने पर द्रव में और द्रव गर्म करने पर गैस में परिवर्तित किया जा सकता है। तुम बताओ कोई ऐसा ठोस है जिसको गर्म करने से वो सीधे गैसीय अवस्था में आ जाता है? तुम लोगों ने घरों में अपनी मम्मी को कभी पूजा करते हुए देखा है?
जी भैया।
जी भैया।
देखा है ना? तो उसमें कपूर जब जलाते हैं तो क्या होता है?
वो सीधे वाष्पित हो जाता है।
सीधे वाष्पित हो जाता है, द्रव तो नहीं बनता ना? जिस चम्मच में उसको जलाते हैं उस चम्मच में कहीं द्रव रह जाता है, कुछ भी नहीं रहता।
नहीं भैया।
वो ठोस को गर्म करते हैं तो सीधे गैस में बदल जाता है। और इसी तरीके से आयोडीन है, उसको भी ठोस को सीधे गर्म करते हैं तो किस रूप में आ जाता है?
गैसीय
गैस।
गैसीय अवस्था में आ जाता है। तो देखो ये तीनों अवस्था ऐसे पदार्थ को हम कहते हैं, क्या है वो? ऊर्ध्वपातनशील है। अब देखो इसी को हमने इस चित्र के माध्यम से समझाया है। देखो इस चित्र को ध्यान से देखो, इसमें जो काले रंग के ये पास पास कण दिखाई दे रहे हैं, ये क्या हैं?
ठोस।
ठोस।
ये ठोस हैं, क्योंकि ये कण बहुत पास पास हैं, दिखाई दे रहे हैं ना चित्र में।
जी भैया।
और हम जब गर्म कर रहे हैं तो ये ठोस जो है धीरे धीरे इसके कण दूर दूर होते जा रहे हैं। जब उष्मा दे रहे हैं तो इन कणों को ऊर्जा मिल रही है, इनकी गति बढ़ रही है, दूर दूर होते जा रहे हैं।
जी भैया।
यहाँ पर किस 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 रूप में है? ठोस के रूप में है।
ठोस के रूप में।
उसके बाद जब गर्म किया तो अब ये किस रूप में आ गए?
द्रव के रूप में।
द्रव के रूप में।
अच्छा, और गर्म कर दिए तो कण और दूर दूर हो गए, तो अब किस रूप में आ गए?
गैस
गैस के रूप में।
गैस के रूप में। तो ये तीर हमने बनाया गर्म करने के लिए, ठोस को ही गर्म कर रहे हैं तो पहले द्रव हुआ, और द्रव को गर्म कर रहे हैं तो पहले गैस हुआ।
गैस
और ये चित्र हमने दर्शाया जैसा अभी तुम्हें बताया था, ये जो तीर दिखाया गया है ये क्या बता रहा है? जैसे कपूर और आयोडीन ठोस को गर्म किया तो किसमें बदल गया? सीधे गैस
गैस।
गैस में।
में। ये तीर दिखाई दे रहा है, ये ठोस से सीधे गैस है, यानी गर्म करने पर ठोस सीधे गैस में बदल जाता है बिना द्रवित हुए।
गैस में।
तो कुछ ठोस ऐसे भी हैं जो पदार्थ की दूसरी अवस्था में बिना पहुँचे, है ना, गर्म किए जाने पर तीसरी अवस्था में आ जाते हैं, यानी ठोस से सीधे गैस बन जाते हैं।
गैस।
अब देखें जरा इनको ठंडा करने पर क्या होता है। अब ठंडा करने पर देखो, गैस को ठंडा किया तो ये गैस को ठंडा किया तो क्या हुई पहले? द्रवित हुई गई। ये गैस के कारण दिखाई दे रहे हैं। और ये तीर बनाया, इसको ठंडा कर रहे हैं तो ये पहले क्या हुआ? द्रव हुआ। और ठंडा करने पर क्या हो गया?
ठोस।
ठोस हो गया। और इधर वाला जो तीर दिखाई दिया ये ऊर्ध्वपातनशील का है। गैस ठंडा करने पर बिना द्रवित हुए किसमें बदल रही है? सीधे ठोस में।
ठोस में।
यानी कुछ पदार्थ ऐसे हैं जो गर्म किए जाने पर ठोस से सीधे गैसीय अवस्था में और ठंडा किए जाने पर किस अवस्था में आ जाते हैं?
ठोस।
गैस सीधे ठोस आ जाते हैं, है ना? उनको हम कहते हैं ऊर्ध्वपातनशील पदार्थ। जैसे कि हमने बताया था क्या क्या है? कपूर और तुम्हें बताया आयोडीन।
और आयोडीन। आयोडीन।
तो बच्चों, तुम लोगों ने आज ठोस, द्रव और गैस के बारे में जानकारी ली और ऐसा नहीं है कि खाली इनके आकार या आयतन के आधार पर ही इन्हें बांटा जा सकता है, और भी इनकी घुलनशीलता है, इनके चुंबकीय गुण है, उनके आधार पर भी इन्हें बांटा जा सकता है ठोस, द्रव और गैस में।